कि ये कार्यक्रम 7 मार्च 2024 का कार्यक्रम जम्मू कश्मीर में एक फेस्टिवल की तरह होना चाहिए, त्योहार है। वो आ रहा है जिसने टेररिज्म कैपिटल का तगमा उतारकर जम्मू कश्मीर को टूरिज्म कैपिटल बनाया है। वो मोदी आ रहा है जिसने पत्थरबाजियों की फौज की बजाय स्किल्ड कंप्यूटर चलाने वाले, नौकरियां करने वाले बच्चे बना दिए। एक तरफ वो तीन परिवार थे जिन तीन परिवारों ने जम्मू कश्मीर को दहकते हुए शोलों पर फेंक दिया था, भाई भाई को लड़ा दिया, भाई भाई को खून का प्यासा बना दिया और खुद मौज करते रहे। गड़बड़ होती थी, लोकल कश्मीरी जम्मू का नागरिक मरता था, ये लंदन चले जाते। अब नई हवा आई है। सो मेरी आप सबसे निवेदन है कि बारामूला वाली रैली मैं समझता हूं 2014 की रैली से बड़ी थी। मीर साहब, 2014 की रैली आप उस समय थे, बढ़िया रैली हुई थी, दीदी भी थी, आप भी थे, सब हम सब थे। लेकिन 2014 से बड़ी रैली की अनवर साहब वाली जो बारामूला की रैली थी, इसमें भी आप सब थे। <laughs> लेकिन ये अब अनवर साहब का रिकॉर्ड आपको सबको मिलके, हमको अनवर साहब को बीच में बैठ के इसको तोड़ना है, नया रिकॉर्ड बनाना बनेगा। बख्शी स्टेडियम नया रिकॉर्ड बनाएगा। शहर के अंदर नैरेटिव, विकास का नैरेटिव चलेगा, विश्वास का नैरेटिव चलेगा, भारत का नैरेटिव चलेगा।